Hello guys, welcome back to my channel. तो गाइस आज मैं आपको एक टिप्स और दूंगा वाटर कलर के ऊपर। मोस्टली जिन्होंने फर्स्ट टाइम जो वाटर कलर कर रहे हैं वो किस तरीके से यूज़ करते हैं, वो सबसे बड़ी मिस्टेक ये करते हैं वाटर कलर के अंदर, वो डायरेक्ट अप्लाई कर देते हैं वाटर कलर। जैसे वाटर कलर केक्स में भी आते हैं और ट्यूब्स में भी आते हैं, ठीक है। वो दोनों के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, एक बार आप उनको चेक करके देख लीजिएगा, आपको समझ आ जाएगा कि ट्यूब वाले कलर कौन से होते हैं वाटर कलर और केक्स वाले कलर कौन से होते हैं वाटर कलर्स। जैसे कि आपको पता है कि मैं बी एफ ए से रिलेटेड टिप्स और ट्रिक्स देता रहता हूँ अपने चैनल पे, तो उसके अंदर भी जो टेस्ट होता है कॉम्पोजिशन का अंदर कॉम्पोजिशन का, तो उसके अंदर क्या है, हमें वाटर कलर यूज़ करने पड़ते हैं। तो वाटर कलर में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ये होती है कि बच्चे क्या करते हैं, डायरेक्ट अप्लाई कर देते हैं वाटर कलर, ट्यूब से निकाला, हल्का सा पानी मिलाया उसके अंदर और उसको फिल कर दिया अपनी जो भी कॉम्पोजिशन है, जो भी आपकी ड्राइंग है, या तो आप अपना घर पर यूज़ कर रहे हैं, घर पर बना रहे हैं, या बी एफ ए के अंदर आप अपना वहाँ पर जो कॉम्पोजिशन है वो कर रहे हैं, वहाँ पर आप ऐसे करके फिल कर देते हैं, तो वो क्या होता है ना, बहुत बुरा लगता है और पैची पैची सा हो जाता है, क्योंकि वाटर कलर की जो प्रॉपर्टी है वो ट्रांसपेरेंट प्रॉपर्टी है। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखिए। कलर्स में भी दो टाइप होते हैं, तो ट्रांसपेरेंट और ओपैक कलर्स। ओपैक कलर जो सॉलिड कलर होते हैं, जैसे कि ऑयल पेंट हो गया, एक्रेलिक हो गया, पोस्टर कलर्स हो गया, ये सब ओपैक कलर होते हैं जिनमें कि आप आर पार नहीं देख सक देख सकते। यानी कि अगर आपने सीट को सीट के ऊपर उसको लगाया है, किसी भी सरफेस पे आपने उसको लगाया, तो उसकी थिकनेस इतनी होती है कि उसके अंदर से ट्रांसपेरेंसी आप नीचे का जो सरफेस है वो नहीं देख पाएंगे। बट वाटर कलर्स हो गया और अपना टेम्परा हो गया, इन सब के अंदर क्या होता है, ट्रांसपेरेंसी होती है। इनको लगाने के बाद में भी नीचे आपको इसके अंदर जो है शीट आप देख सकते हैं, जिस भी सरफेस पे आप लगा रहे हैं वो चीज़ आप देख सकते हैं। तो इनकी इसी प्रॉपर्टी को ध्यान में रखते हुए हमको ये यूज़ करने पड़ते हैं कलर। तो इसके अंदर आप कैसे स्टार्ट करेंगे, डायरेक्ट ट्यूब से ना लें, ठीक है। पहले आप जो स्टार्टिंग करेंगे इसके अंदर पचहत्तर परसेंट जो है वाटर होना चाहिए, पच्चीस परसेंट आपका कलर होना चाहिए। ये चीज़ ध्यान रखिए, कोई ऐसा मीटर तो नहीं है कि जिससे आप नाप लोगे भाई इसमें पचहत्तर परसेंट वाटर हो गया और अपना पच्चीस परसेंट कलर हो गया। ये जैसे कि आप काम करते रहेंगे एक्सपीरियंस के साथ में आपको समझ में आ जाएगा। और एक चीज़ और ध्यान रखिए, वाटर कलर भी अपनी प्रॉपर्टी चेंज करता रहता है एटमॉस्फेयर के अकॉर्डिंग, जैसे कि मौसम के अकॉर्डिंग भी। जैसे अगर बरसात है, ठीक है, बारिश का मौसम चल रहा है, उस टाइम पे क्या होता है ना, सीट की जो थिकनेस होती है, जो सीट होती है उसमें मॉइस्चर आ जाता है, वो थोड़ी नमी रहती है पूरे एटमॉस्फेयर में, तो क्या होता है वाटर कलर लेट सूखते हैं। तो उस हिसाब से हमें वाटर बैलेंस करना पड़ता है उसके अंदर, समझे। और जैसे कि समर का सीज़न है, बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, तो वहाँ पर तो आप एक ड्रॉप भी अगर डालोगे वो भी वेपोरेट हो जाती है।
उसके अंदर क्या होता है, हमें वाटर की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा रख के काम करना पड़ता है। ये आपको तजुर्बे के हिसाब से आ जाएगा, एक्सपीरियंस हो जाएगा। जब आप बार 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 काम करेंगे तो आपको पता चल जाएगा अपने ब्रश की फीलिंग से ही। समझ रहे हैं मेरी बात को, इसलिए मैं बोल रहा हूँ सेवेंटी फाइव परसेंट वाटर होना चाहिए, ट्वेंटी फाइव परसेंट उसके अंदर कलर होना चाहिए, ठीक है। ये एक मैं आपको रेशो बता रहा हूँ फर्स्ट टोन के अंदर। जिस टाइम आपने ड्रॉइंग कर लिया उसके बाद में जब आप यूज़ कर रहे हैं तो ये चीज़ ध्यान रखिए। फिर जैसी वो टोन सूख जाएगी उसके बाद में जो आप अप्लाई करेंगे उसके अंदर आपका फिफ्टी फिफ्टी रखना, ठीक है। Fifty percent water, fifty percent आपका कलर हो जाएगा, समझ गए। तो वो आपको पता चल जाएगा, अंदाजा हो जाएगा। पहले वाला कलर थोड़ा मेरा सा थिन था, आपको मेरे को थोड़ा सा डार्क करके रखना है, ठीक है, थिकनेस उसकी बढ़ा के चलनी है। फिर जो लास्ट टोन जब आप लगाएंगे तो उसके अंदर आपका होना चाहिए सेवेंटी फाइव परसेंट तो आपका कलर होना चाहिए, ठीक है, और ट्वेंटी फाइव परसेंट उसके अंदर वाटर होना चाहिए, समझ गए। वो सिर्फ डिटेलिंग के लिए आप यूज़ करेंगे, समझ गए। तो इस तरीके से आप वाटर कलर यूज़ करिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपका, और आप इसकी प्रैक्टिस करते रहिएगा। वाटर कलर जो है आपको टाइम से आएंगे, ठीक है, प्रैक्टिस से आएंगे, और जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, वेस्ट करिए शीट को और उस पर कर करके देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि इतने पे ये चीज़ मेरे को यूज़ करनी है। वॉश टेक्निक क्या होती है, वॉश टेक्निक में, में तुरंत हमको करना पड़ता है, यानी कि कलर के अंदर कलर ब्लेंड करते हुए हमको चलना पड़ता है, तो वो होती है वॉश टेक्निक। ये भी आप यूज़ कर सकते हैं अपनी कॉम्पोजिशन में। वॉश टेक्निक से शुरू करिए, फिर पैच की तरफ ले जाइए उसको, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी। डायरेक्ट हार्ड कलर कभी भी मत यूज़ करिएगा, डायरेक्ट ट्यूब से निकला हो, वाटर कलर की प्रॉपर्टी की बात कर रहा हूँ मैं इस टाइम, ठीक है। इसमें केक्स वाले भी आते हैं और ट्यूब्स वाले भी आते हैं, तो मैं आपको जो एडवाइस दूंगा आप ट्यूब वाले यूज़ करिएगा कलर, वो ज़्यादा बेस्ट रहेंगे, ठीक है। केक्स वाले में क्या प्रॉब्लम होती है, एक तो सबसे बड़ी चीज़ ये प्रॉब्लम होती है इसके अंदर ब्रश आपके ख़राब होंगे, ठीक है, और ये बहुत ज़्यादा टाइट सॉलिड कलर होते हैं, इसको घिसकर हमको निकालना पड़ता है, ठीक है। हम कहीं भी कुछ एब्स्ट्रैक्ट काम कर रहे हैं, कुछ अपना फीलिंग के थ्रू हम एक्सप्रेस करना चाहते हैं, हम डायरेक्ट कलर नहीं यूज़ कर सकते उसके ऊपर। केक केक वाले जो कलर आते हैं वाटर कलर की, उसकी बात कर रहा हूँ, बट जो ट्यूब वाले आते हैं हम डायरेक्ट ट्यूब से भी यूज़ कर सकते हो आप अपना वाटर लगा के कुछ भी एक्सपेरिमेंट अगर आप करना चाहो, बहुत सारा कुछ क्रिएटिव कर सकते हो आप उसके अंदर। उसमें थोड़ा लिक्विड टाइप के होते हैं वो, तो लिक्विड यानी कि जैसे क्रीम होता है ना, क्रीम टाइप, जैसे टूथपेस्ट होता है, टूथपेस्ट की तरह उसकी थिकनेस होती है, ये चीज़ आप ध्यान रखें। बाकी अब जब जैसे आप बाय करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। और ब्रश एक तो हेल्दी रहेंगे आपके, जो ब्रश के जो ब्रशल्स होते हैं वो घिस जाते हैं अगर आप केक वाले यूज़ कर रहे हो तो। आप, मैं तो यही एडवाइस दूंगा आपको कि आप ट्यूब वाले यूज़ करिएगा अगर आप बी एफ ए के लिए भी तैयारी कर रहे हैं और या आप अपना पर्सनल काम कर रहे हैं तो, पर डायरेक्ट कलर कभी यूज़ मत करिएगा, धीरे धीरे। और अगर आप कुछ एब्स्ट्रैक्ट कर रहे हैं अपने काम में, कुछ अपना कुछ क्रिएटिव वर्क कर रहे हैं, तो उसके अंदर आप जैसे मर्जी काम करिए, कोई कानून नहीं है उसके अंदर, ठीक है ना। ये चीज़ ध्यान है कि अगर आप कुछ अपना क्रिएटिव कर रहे हैं ना तो कोई लो नहीं है उसके लिए, आप आराम से कुछ मर्जी करिए उसको, डायरेक्ट कलर अप्लाई करिए, थिन कलर अप्लाई करिए, कुछ भी जो मर्जी करिए, बस जो आप कहना चाह रहे हैं वो प्रूफ हो जाना चाहिए आपकी आर्ट के थ्रू। समझ गए मेरी बात को? तो गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। Thank you for watching.